तेरह जून 2017 उत्तर प्रदेश की एक कोतवाली में कंट्रोल रूम द्वारा सूचना मिलती है कि जौनपुर में एक युवक की लाश पड़ी हुई है। सूचना मिलते ही कोतवाली प्रभारी अपने पूरे पुलिस बल के साथ घटनास्थल पर पहुँच जाते हैं। घटनास्थल पर अब तक गाँव वालों की भीड़ लग चुकी थी, लेकिन पुलिस को देखते ही सब किनारे हो जाते हैं। कोतवाली प्रभारी निरीक्षण शुरू करते हैं। मृतक की हत्या किसी धारदार हथियार से बड़ी बेरहमी से की गई थी। उसकी उम्र लगभग 26 से 28 के बीच की होगी, वो देखने से ही गाँव का लग रहा था। काफी प्रयास के बाद भी लाश की शिनाख्त नहीं हो सकी थी। मृतक के कपड़ों की तलाशी में भी कोई ऐसी चीज नहीं मिली थी जिससे उसकी शिनाख्त हो सके। पुलिस लाश को पोस्टमार्टम के लिए भिजवाने की तैयारी कर रही थी। तभी कोतवाली प्रभारी ने एक बार फिर घटनास्थल का बारीकी से निरीक्षण करने का फैसला लिया। इसका नतीजा यह निकला कि लाश से कुछ दूरी पर उन्हें एक टूटा हुआ सिम मिला। इससे जाँच में मदद मिल सकती थी, इसलिए उन्होंने उसे सुरक्षित रख लिया। थाने में अपराध संख्या चार सौ इकसठ बाय दो हजार सत्रह पर अज्ञात के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज कर जाँच शुरू होने लगी। मामले का जल्द से जल्द खुलासा करने के लिए एएसपी ने थाना पुलिस की मदद के लिए क्राइम ब्रांच के अलावा सर्विलांस टीम को भी लगा दिया था। जाँच को आगे बढ़ाते हुए कोतवाली प्रभारी ने घटनास्थल से मिले सिम कार्ड पर लिखे नंबर के आधार पर संबंधित कंपनी से पता किया तो जानकारी मिली कि वह सिम महाराष्ट्र के जिला गढ़चिरौली के थाना देसाई के गाँव तुलसी के रहने वाले पंकज का था। पुलिस ने उस सिम का नंबर पता करके उसकी कॉल डिटेल्स निकलवाई तो उस नंबर से अंतिम नंबर पर जिससे बात हुई थी उसका नाम सत्यम था। तेरह जून को सत्यम की पंकज से कई बार बात हुई थी। यही नहीं, उसके नंबर की लोकेशन भी तेरह जून को घटनास्थल की पाई गई थी। अब शक की कोई गुंजाइश नहीं रही। लिहाजा कोतवाली प्रभारी ने सत्यम के नंबर को सर्विलांस पर लगवाकर उसकी लोकेशन पता कराई, क्योंकि फोन करने पर उसे शक हो जाता और फरार हो सकता था। सर्विलांस के आधार पर ही उन्होंने 24 जुलाई 2017 की सुबह इटाई बाजार के आगे नहर की पुलिया के पास से सत्यम और उसके साथ एक युवक तथा एक युवती को गिरफ्तार कर लिया। तीनों एक मोटरसाइकिल से कहीं जा रहे थे। बाद में पूछताछ में पता चला कि तीनों कहीं दूर भाग जाना चाहते थे, जिससे पुलिस उन्हें पकड़ न सके। तीनों को थाने लाकर पूछताछ की गई तो उन्होंने अपने नाम सत्यम उर्फ छोटू गौड़, सचिन गौड़ उर्फ चिंटू और रूपाली बताए। इनमें सत्यम और सचिन वाराणसी के थाना फूलपुर के गाँव क्रियाव के रहने वाले थे। युवती का नाम रूपाली था। वह मृतक पंकज उर्फ बबलू की पत्नी थी। वह महाराष्ट्र के जिला गढ़चिरौली के थाना देसाई के गाँव तुलसी की रहने वाली थी। पुलिस ने तीनों से पूछताछ शुरू की तो थोड़ी हीलाहवाली के बाद उन्होंने पंकज की हत्या का अपना अपराध स्वीकार कर लिया। पुलिस ने उनकी मोटरसाइकिल जब्त कर ली थी।
इसके बाद इनकी निशानदेही पर हत्या में प्रयुक्त चाकू, दस्ताने भी बरामद कर लिए गए थे। पुलिस द्वारा की गई पूछताछ में तीनों ने पंकज की हत्या की जो कहानी सुनाई वह इस प्रकार थी। पंकज उत्तर प्रदेश के जिला वाराणसी के थाना फूलपुर के गांव क्रियाव में आकर रह रहा था। वह यहाँ शादी विवाह हो या किसी अन्य कार्यक्रमों में डांस करता था। इसी से होने वाली आमदनी से उसका और उसके परिवार वालों का भरण पोषण हो रहा था। वह डांस करके इतना कमा लेता था कि उसका और उसके परिवार का गुजारा आराम से हो रहा था। इसी गांव में सत्यम उर्फ छोटू गौड़ भी रहता था। पंकज से उसकी दोस्ती हो गई तो वह उसके घर भी आने जाने लगा। घर आने जाने से उनकी दोस्ती तो गहरी हुई ही, पंकज की पत्नी रूपाली से भी उसकी अच्छी पटने लगी। वह उसे भाभी कहता था। चूंकि सत्यम की शादी नहीं हुई थी, इसलिए जल्दी ही रूपाली पर उसका दिल आ गया। इसके बाद वह पंकज की अनुपस्थिति में भी उसके घर जाने लगा, क्योंकि उसके सामने वह दिल की बात नहीं कह सकता था। आखिर एक दिन पंकज की अनुपस्थिति में सत्यम ने रूपाली से दिल की बात कह ही नहीं दी, बल्कि दिल की मुराद भी पूरी कर ली। एक बार मर्यादा भंग हुई तो सिलसिला चल निकला। दोनों को जब भी मौका मिलता इच्छा पूरी कर लेते। पंकज इस सबसे अनजान था। जिस पत्नी को लेकर वह अपने घर परिवार से इतनी दूर आ गया था, उसी पत्नी ने उससे बेवफाई करने में जरा भी संकोच नहीं किया था। एक दिन पंकज ने रूपाली को रंगे हाथ पकड़ लिया। सत्यम तो पीछे के दरवाजे से भाग गया, लेकिन रूपाली पकड़ी गई। पंकज ने उससे खूब मारा और उससे कहा कि दोबारा ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन रूपाली संभली नहीं। कुछ दिनों तक तो वह सत्यम से बिल्कुल नहीं मिली, लेकिन धीरे धीरे दोनों लोगों की नजरें बचाकर फिर चोरी चुपके मिलने लगे। रूपाली पंकज से ऊब चुकी थी। वह पूरी तरह से सत्यम की होकर रहना चाहती थी, इसलिए वह जब भी सत्यम से मिलती एक ही बात कहती, सत्यम अब मैं तुम्हारे बिना एक पल भी नहीं रह सकती। इस तरह छिप छिप कर मिलना मुझे अच्छा नहीं लगता। मैं पूरी तरह तुम्हारी होकर रहना चाहती हूँ। चलो हम कहीं भाग चलते हैं।